हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Pankaj Sharma, आप लोगों का दोस्त। चलिए आज हम फिर बात करने वाले हैं DMIT test के बारे में। DMIT test भी एक महत्वपूर्ण चीज़ है जो कि आज हम बताने वाले हैं, <clears throat> जो कि हावर्ड गार्डनर की दान देन है इस देश को। उन्होंने एक बहुत अच्छी चीज़ का रिसर्च किया है जिसे हम जानते हैं, हम सभी लोग जानते हैं एट मल्टीपल के नाम से। एट मल्टीपल जो इंटेलिजेंट है, ये एम साइकोलॉजी करते हैं या साइकोलॉजी के टाइप के जो पढ़ाई करते हैं लोग, वहाँ पर उन्हें पढ़ने को मिलता है। आठ तरह के इंटेलिजेंट है जो हर इंसान पैदा लेकर के हो। हर इंटेलिजेंट के बारे में अलग-अलग वीडियो में जानने को मिलेगा, क्योंकि आठ तरह के इंटेलिजेंट है, इसलिए आठ तरह के वीडियो में हमने बांटा है। चलिए आज इस वीडियो में जानने वाले हैं इस इंटेलिजेंट के नाम है इंट्रापर्सनल इंटेलिजेंट। वैसे कई सारे इंटेलिजेंट है, intrapersonal, interpersonal, visual, logical, fine motor skill, gross motor skill, या लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंट, या म्यूजिकल इंटेलिजेंट, या नेचुरलिस्ट इंटेलिजेंट है, या अलग-अलग तरह की कई सारे इंटेलिजेंट है आज। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं इंट्रापर्सनल इंटेलिजेंट क्या होती है, व्हाट इज इंट्रापर्सनल इंटेलिजेंट, सबसे पहले हम जानेंगे, और इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, कैसे हम पता लगाएंगे कि ये पर्सन इंट्रापर्सनल क्वालिटी का उसका धनी है। साथ में कि इंट्रापर्सनल जो क्वालिटी है, लोग उसने किस करियर में जाना है, उसके के लिए कौन सा करियर सूटेबल, कौन सा करियर है, या किसी किसी व्यक्ति में इंटरपर्सनल क्वालिटी जो डाउन, बहुत ज़्यादा डाउन है तो इसे उन्हें कैसे अप्रूव किया जाए। चलिए हम लोग जान लेते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले हम लोग जानें कि इंटरपर्सनल होता क्या है। इंटरपर्सनल अक्सर आपने सुना होगा कि कई पेरेंट्स ऐसा सुने होंगे कि हमारा बच्चा तो अंतर्मुखी है, बहुत कम बोलता है, चुप रहता है। अभी भी कभी भी कोई गेस्ट आते हैं तो वो जानते हैं कि वो अंदर रूम में जा कर के बैठता है, चला कर नहीं बैठता है। ये सभी क्वालिटी जो है पेरेंट्स के नज़र में या हम लोगों को लगता है उनकी नज़र में जो बच्चे को में खामियां हैं, जिसके कारण वो बना करके रखता है। अक्सर में अक्सर में एक क्वालिटी होती है, इंटरपर्सनल क्वालिटी होती है। ऐसे लोग कोई एक अलग करियर के लिए बने होते हैं, उन, उनका डायरेक्शन होता है। ये कोई कमजोरी नहीं है कि पेरेंट्स से चला के बात नहीं कर रहे हैं, किसी गेस्ट से बात नहीं कर रहा है या स्टेज पर आने से डर रहा है, ये कोई तरह की खामी नहीं कही जा सकती है। यह इंटेलिजेंट है जो कि बहुत कम बोलते हैं इन लोग। इंटरपर्सनल लोग हैं जो कि एकांत में रहना पसंद करते हैं, लेकिन बहुत कमाल भी कर सकते हैं। चलिए उस क्वालिटी के बारे में हम लोग जानेंगे। सेकेंड चीज़ जो है, चीज़ है जो कैरेक्टरिस्टिक्स इनके क्या है। जैसा कि पूर्व में मैं बता रहा था कि ये लोग बहुत कम बोलना पसंद करते हैं, स्टेज पर आना जाना नहीं पसंद करते हैं, ज़्यादा ये फ्रेंड सर्किल नहीं बनाते और अकेले रहकर जितना अच्छा काम कर सकते हैं उतना ये टीम में रह कर के काम नहीं करते हैं पाते हैं। ये अकेले रह कर के काम करते हैं, इमोशनली ज़्यादा वीक होते हैं, लेकिन अपनी भावनाओं को बहुत ज़्यादा अच्छे से समझते हैं, खुद की भावनाओं को समझते हैं, इसलिए सामने वाले भावनाओं को भी समझते हैं। लेकिन इनका बहुत प्रयास रहता है कि खुद की ईगो हर्ट नहीं होने देते, क्योंकि इनमें बहुत ज़्यादा अहम की बात होती है, अंदर से कोई फीलिंग होती है कि हमारे अहम को चोट नहीं लगना चाहिए, लेकिन इंटरपर्सनल क्वालिटी की भी बहुत क्वालिटी की होती है। इसके आगे मैं करियर बताऊंगा कि किस करियर में उन्हें बहुत बुलंदियों तक छू सकते हैं और बहुत अच्छा कर सकते हैं। चलिए हम लोग जान लेते हैं कि कौन सा ऐसा करियर है जो कि इंटरपर्सनल क्वालिटी से जो पूर्ण है बच्चे, जो इंटरपर्सनल क्वालिटी लेकर के पैदा हुए बच्चे, उन्हें किस फील्ड में जाना चाहिए। मेरा सुझाव है कि सबसे पहले तो ये पता लगा लेना चाहिए कि क्या बच्चा वाकई इंटरपर्सनल है। अब एक ही पैसा लगा, अब कैसे पता लगेगा कि आपका DMIT test एक सामान्य सा टेस्ट होता है, जो कि स्क्रीन पर दिए गए नंबर पे आप बात कर सकते हैं। अपने बच्चे का या स्वयं का DMIT test करवाना चाहते हैं, आप करवा सकते हैं। DMIT test से आपको पता लग जाएगा कि आपका बच्चा इंटरपर्सनल है या नहीं है। अगर रिपोर्ट सजेस्ट कर रही है कि आपका बच्चा इंटरपर्सनल है, तो फिर आप जान लीजिए कि उन बच्चों के लिए जो भी इंटरपर्सनल क्वालिटी के धनी हैं उनको हमें क्या कराना चाहिए। ऐसा कोई फील्ड जिसमें कम बोलना पसंद करता हो, इंटरेक्शन कम होता हो, जैसे फाइनेंस का एमबीए, एमबीए तो बहुत सारे होते हैं, मार्केटिंग का भी होता है, एचआर का भी होता है, टूरिज्म का भी होता है, मटेरियल का भी होता है, हर तरह के फाइनेंस का होता है। लेकिन अपने को ये देखना है कि उस बच्चे को क्या कराया जाए जो कि इंटरपर्सनल क्वालिटी क्या है। जाहिर सी बात है कि फाइनेंस का एमबीए हम कराएंगे, जो क्योंकि फाइनेंस का एमबीए जो होती है वो कम बोलने वाली होती है, उसमें पेपर वर्क बहुत ज़्यादा होता है, कैलकुलेशन ज़्यादा होती है, बातचीत कम होती है, कम्युनिकेशन बहुत कम करना पड़ता है, इंटरेक्शन बहुत कम करना पड़ता है, एक जन बैठ करके करने वाला काम है जो कि बहुत ज़्यादा पेपर वर्क हो सकता है, अच्छा हो सकता है इंटरपर्सनल वाले के लिए। लेकिन यहाँ पर DMIT report में ये भी सजेस्ट किया जा रहा है बच्चा तो इंटरपर्सनल है लेकिन उसकी लिंग्विस्टिक बहुत अच्छी है, लिंग्विस्टिक जो इंटेलिजेंट है बहुत अच्छी है, म्यूजिकल भी अच्छी है, तो हमें एक और कर सजेस्ट कर सकता हूँ। इंटरपर्सनल बच्चे के लिए अगर दो इंटेलिजेंट और सहायक है, जैसा कि मैंने बताया कि लिंग्विस्टिक और म्यूजिकल ये दोनों भी अच्छे हैं, इंट्रा भी अच्छा है, तीनों इंटेलिजेंट अगर अच्छे हैं तो उन्हें म्यूजिकल लाइन में जाना चाहिए। मैं साउंड एडिटिंग या म्यूजिक एडिटिंग या साउंड का डायरेक्टर, म्यूजिक का डायरेक्टर बनना, ऐसा कुछ भी ये मैं आपको क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि एक जन बैठ करके करने वाला काम है। कौन सा, जैसे म्यूजिक एडिटिंग, हेडफोन लगाया, म्यूजिक एडिट किया, एक जन बैठ करके करने वाला काम है। अगर इंटरपर्सनल क्वालिटी का जस्ट उल्टा, तो एक जन बैठ करके नहीं करता, इधर कभी इधर भागेंगे कभी उधर भागेंगे, बहुत ज़्यादा चाहत होती रहती है इन लोगों की बातचीत करने की। बार बार बातचीत करने वाला व्यक्ति फोकस्ड होकर के म्यूजिक एडिटिंग में नहीं बैठ सकता है। जब हम वीडियो बना रहे हैं तो आप लोग से बात कर रहे हैं, लेफ्ट तो आपको समझा रहे हैं तो वीडियो एडिटिंग में जाएगा तो पर्सन बातचीत करके वीडियो एडिटिंग नहीं कर सकता है, हो सकता है कोई काम ही छूट जाए, इसलिए एक जगह बैठ करके करने वाला काम इंटरपर्सनल क्वालिटी वाले लोग जिनकी सेटिंग बहुत अच्छी होती है वो लोग कर सकते हैं, उन्हें इस फील्ड में भी भेजा जा सकता है। इंटरपर्सनल क्वालिटी वाले लोग ऐसा कोई भी काम जो एक जगह बैठ करके किया जा सकता है उनके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। और इस फील्ड में, म्यूजिक वाले फील्ड में या फाइनेंस का ये बताया, इस फील्ड में ऐसा कोई भी कार्य जिसमें अकेले रह करके किया जा सकता है, इसमें ज़्यादा बहुत बुलंदियों तक छू सकते हैं। लेकिन मैं सीमित चीज़ें ही बताऊंगा, जब तक DMIT रिपोर्ट सामने नहीं है तो हम ऐसा कुछ सजेस्ट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि एक इंटेलिजेंट के भरोसे बहुत ज़्यादा डिटेल्स नहीं बताई जा सकती। लेकिन हमारे पास इंटरपर्सनल क्वालिटी है, साथ में तक DMIT रिपोर्ट है, तो और भी कम्युनिकेशन चेक कर लिए जाए तो एक सुनहरा भविष्य की ओर दिशा दी जा सकती है। तो आप, आप स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर कांटेक्ट करके बच्चे का DMIT टेस्ट जरूर करवाएं, ताकि आपको पता लग जाए कि इंटरपर्सनल आपका बच्चा है या नहीं है। आप अगर ये सोच रहे हैं कि बहुत कम बोलता है, चुप रहता है, अकेला रहता है, स्टेज पर नहीं जाता है, शर्मीला है, या अकेले रहकर पिक्चर देखने नहीं जाता है, या शॉपिंग करने शॉपिंग मॉल नहीं जाता है, ऐसा कुछ भी है तो बच्चे की खामी समझे ना समझे, ये देख ले कि आपका बच्चा इंटरपर्सनल क्वालिटी का है तो इंटरपर्सनल अच्छी बात है, लेकिन और अच्छी इनके साथ कौन सी क्वालिटी है जो उसको सपोर्ट कर रही है, सहायक करने दूसरे फील्ड में बुलंदियों तक ले जाने में, तो इसके लिए आपको कराना होगा DMIT test. DMIT test करा के अपने बच्चे को सुनहरा भविष्य दीजिए। आपसे दोबारा मुलाकात होगी नए वीडियो में इंटरपर्सनल क्वालिटी के साथ, तब आप जान पाएंगे कि ऐसा बच्चा जो कि बहुत बातचीत करना पसंद करता पड़ता है, स्टेज पर जाना पसंद करता है, स्टेज भीड़ में जाना पसंद करता है, उन लोगों के साथ कौन-कौन से करियर है जो उन्हें फील्ड में जानना चाहिए। चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मुलाकात करेंगे। इतने ध्यान से आप लोगों ने वीडियो सुना, थैंक यू वेरी मच। इस चैनल को सिर्फ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you very much.